congress सांसद और loksabha में विपक्ष के नेता rahul gandhi ने प्रवर्तन निदेशालय यानी ed को लेकर बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि ed उनके घर पर रेड कर सकती है। राहुल ने ट्वीट कर कहा कि ed के सूत्रों से पता चला है कि मेरे यहाँ छापेमारी करने की प्लानिंग की जा रही है। ऐसा लगता है कि इन्हें मेरा चक्रव्यूह वाला भाषण पसंद नहीं आया है। मैं ed का स्वागत करने के लिए तैयार हूं, वो भी चाय बिस्कुट के साथ। दरअसल मानसून सत्र के छठे दिन यानी उनतीस जुलाई को बजट पर चर्चा के दौरान rahul gandhi ने bjp और मोदी सरकार पर जबरदस्त हमला बोला था। उन्होंने कहा कि bjp के चक्रव्यूह में देश फंस गया है, देश में डर का माहौल है, देश में युवा, किसान सब डरे हुए हैं। हिंसा और नफरत हिंदुस्तान का स्वभाव नहीं है। चक्रव्यूह में डर और हिंसा होता है। राहुल ने आगे कहा कि इक्कीसवीं सदी में एक नया चक्रव्यूह तैयार हुआ है। ये चक्रव्यूह कमल के शेप में है। इस चक्रव्यूह में छह लोग शामिल हैं। इसमें नरेंद्र मोदी, अमित शाह, मोहन भागवत, अजीत डोभाल, मुकेश अंबानी और गौतम अडानी शामिल हैं। चक्रव्यूह बनाने वालों को गलतफहमी है। उन्हें लगता है कि देश के युवा और पिछड़े लोग अभिमन्यु हैं, लेकिन वे अभिमन्यु नहीं है, अर्जुन है, जो आपका चक्रव्यूह तोड़कर फेंक देंगे। राहुल ने कहा कि दो लोगों को देश की पूरी संपत्ति का मालिक बना दिया गया है। अर्थव्यवस्था बेहाल है, लेकिन मित्र मालामाल है। पीएम मोदी ने हिंदुस्तान के मिडिल क्लास को धोखा दिया है। सेना के जवानों को मोदी सरकार ने अग्निवीर के चक्रव्यूह में फंसा दिया है। बजट में अग्निवीरों को पेंशन के लिए एक रुपया नहीं है। आप खुद को देशभक्त कहते हैं, लेकिन जब अग्निवीर की मदद और जवानों को पैसा देने की बात आती है तो बजट में आपको एक रुपया नहीं दिखता। राहुल ने कहा कि नरेंद्र मोदी ने अमृतकाल में आम भारतीयों की खाली जेब भी काटी जा रही है। मित्र उद्योगपतियों के सोलह लाख करोड़ माफ कर देने वाली सरकार ने मिनिमम बैलेंस तक मेंटेन न कर पा रहे गरीब भारतवासियों के आठ हजार पाँच सौ करोड़ रुपए वसूल किए हैं। जुर्माना तंत्र मोदी के चक्रव्यूह का वो द्वार है जिसके जरिए आम भारतीय की कमर तोड़ने की कोशिश हो रही है। पर याद रहे, भारत की जनता अभिमन्यु नहीं अर्जुन है, जो चक्रव्यूह तोड़कर आपके हर अत्याचार का जवाब देना जानती है। rahul gandhi loksabha में नेता प्रतिपक्ष है। अगर इस प्रकार के आरोप rahul gandhi लगाते हैं तो देखना ये होगा कि rahul gandhi के आरोपों में कितनी सच्चाई है।